आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने Mobile में ऑटो कॉल रिकॉर्ड या जो भी आपकी कॉल आ रही है या फिर आप कॉल को यहाँ पे फॉरवर्ड कर रहे हैं तो आपकी ऑटो कॉल रिकॉर्ड किस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए शुरू से लेके लास्ट तक। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप जैसे यहाँ पे आइकन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके जो नंबर आ गए हैं, यहाँ से जैसे कि ये इस नंबर पे मैं ये कॉल
करता हूँ तो देखिए यहाँ पे रिकॉर्ड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो ये जो रिकॉर्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक रिकॉर्ड करना है, कॉल की रिकॉर्डिंग करना है तो किस तरह से आप कर सकते हैं। इसके लिए देखिए यहाँ जो आ, यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन है तो थ्री डॉट है, थ्री डॉट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कॉल सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे थ्री डॉट पे जैसे ही यहाँ क्लिक करूँगा तो कॉल सेटिंग ऑप्शन
सेटिंग है, यहाँ पे कॉल सेटिंग करके भी आप यहाँ से रिकॉर्ड की सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। परंतु यहाँ पे यदि आपका Mobile में नहीं आ रहा है तो सिंपली आपको जो अपने Mobile के सेटिंग ऑप्शन है सेटिंग ऑप्शन में जाना है। और देखिए जैसे सेटिंग ऑप्शन में जाओगे यहाँ बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इसमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एप्लीकेशन परमिशन। तो जो एप्लीकेशन एंड परमिशन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे फिर से ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो जो सिस्टम ऐप सेटिंग है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है फ़ोन, आपको फ़ोन का जो ऑप्शन है इस पे के ऊपर क्लिक करना है। तो जो पहले डायरेक्ट आ रहा था ऑप्शन वो इस तरह से यहाँ पे आ चुका है। आने के बाद में देखिए यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है रिकॉर्ड सेटिंग, तो यहाँ रिकॉर्ड सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डू नॉट रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली पे क्लिक है, तो यहाँ पे लिख देना है, यहाँ जो टिक मार्क है, चेक मार्क है, रिकॉर्ड ऑल कॉल ऑटोमेटिकली या फिर रिकॉर्ड कस्टम कॉल ऑटोमेटिकली, जो भी आपको है मान लो कुछ ही कॉल्स को रिकॉर्ड करना है तो वहाँ पे कस्टम में आप डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो कस्टम में यहाँ पे बहुत सारे नंबर है, उस नंबर को ऐड कर सकते हो उन्हीं का ही आपको यदि आपको रिकॉर्ड करना है। पर यहाँ पे मैं रिकॉर्ड ऑल कॉल ऑटोमेटिक क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे क्लिक हो जाएगा और इसको बाद में बैक कर देना है। यदि अब दोबारा से आप कोई भी कॉल को रिकॉर्ड करोगे या फिर कॉल को कॉल करोगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ
कॉल करता हूँ तो यहाँ पे देखिए रिकॉर्डिंग सून, तो इस तरह से कॉल रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह से आप कोई भी जो भी नंबर है इनकमिंग या फिर आउटकमिंग अब एक आपको कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी तो please like share subscribe follow ज़रूर कीजिए।